परिचय इस समय गर्मियों की छुट्टियां है, दोस्त कैरम खेलने के लिए मोहित के घर इकठे हुए हैं, खेल के दौरान बिजली चली गई खेल पूरा करने के लिए मोहित जाकर जलती हुई मुंबत्ती ले आया, सभी ने जलती हुई मुंबत्ती देखी थी, लेकिन आज नाचती हुई ज्वाला काफी रोचकता से देख रहे थे, चर्चा करने के लिए ज्वाला एक रोचक फिशय है, इस पार्ट में हम ज्वाला औ और इंधनों के बारे में चर्चा करेंगे। जब हम लैंप की ज्वाला को देखते हैं, इसका रंग पीला होता है, लेकिन किचिन स्टोव की ज्वाला नीली होती है। क्या आप जानते हैं कि ये ज्वाला कैसे प्राप्त होती है। मुम्बत्ती की ज्वाला की संरचना मुम्बत्ती की ज्वाला को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। भीतरी जोन, मध्यवर्ती जोन और बाहरी जोन मुम्बत्ती का जलना आईए हम रोहन द्वारा किये जाने वाले क्रिया कलाप को देखें। वह काँच की एक प्लेट को चिम्टों की सहायता से ज्वाला के चमकदार जोन में रख कर दिखा रहा है। काच पर पड़े गोल काले धब्बे ज्वाला के चमकदार जोन में उपस्थित बिना जले हुए कार्बन के कड़ों के संकेत हैं आईए अब हम दूसरे क्रिया कल आपको देखें रोहन ने तांबे के एक पतले और लंबे तार को चिम्टों की सहायता से ज्वाला के बाहरी जोन में रखा है तार का यह भाग गर्म होकर लाल हो रहा है यह इस बात का संकेतक है कि ज्वाला का बिना चमक वाला जोन ज्वाला का सरवाधिक गर्म भाग होता है इंधन और इंधन क्षमता इंधन उर्जा का महत्वपून स्रोत है हमकार चलाने के लिए पिट्रोल या डीजल भोजन पकाने के लिए LPG हवाई जहाज उडाने के लिए क्रूड ओयल उश्णता प्रदान करने के लिए लकडी का इस्तेमाल करते हैं ये सभी इंधन हैं सभी इंधन निर्बाध रूप से नहीं जलते हैं इंधन क्षमता इसके उश्मीय मान द्वारा निर्धारित होती है उश्मीय उर्जा की वह मात्रा जो एक किलोग्राम इंधन के पूर्ण रूप से जलने पर उत्पन होती है इसका उश्मिय मान कहलाती है और इसे किलो जूल प्रति किलो ग्राम इकाई में व्यक्त किया जाता है LPG का उश्मिय मान लकडी या कोईले से ज्यादा होता है इस लिए LPG लकडी या कोईले की तुलना में बेहतर इंधन है इंधन जलने के हानिकारक प्रभाव इंधन महतुपूर्ण है लिकिन इंधन की अध्यदिक खपत के कारण पर्यावरण पर हानिकारक प्रभाव पढ़ते हैं वाहनों और उज्द्योगों से उत्सरजित होने वाले धुए में बिना जले हुए कार्बन के कण होते हैं जो वायू प्रदूशन का कारण है यह सलाह दी जाती है कि जिस कमरे में कोईला जल रहा हो वह कमरा बंद करके कभी ना सोएं क्योंकि कम ओक्सिजन के कारण कोईला पूनर रूप से नहीं जलेगा इसके परिनाम स्वरूप जहरीली कारबन मौनोकसाइड गैस अवमुक्त होगी जिसके कारण उस कमरे में सोते हुए व्यक्ति की मृत्यू हो सकती है हमें ग्लोबल वार्मिंग के प्रती जागरूख होना चाहिए इसका प्रमुक कारण कारबन डायोकसाइड है कारबन डायोकसाइड की बढ़ी हुई सांद्रता का कारण इंधन की अत्यदिक खपत है ग्लोबल वार्मिंग के कारण प्रित्वी के तापमान में व्रिध्धी होती है इसके परिणाम स्वरूप ध्रुविय ग्लेशियर पिघल कर समुद्र के जल स्तर में व्रिध्धी करेंगे इसके कारण विश्व के निचले हिस्सों में बाढ़ आ जाएगी वायु प्रदूशन का अन्यहानिकारक प्रभाव अमल वर्षा है ऐसा वर्षा जल जिसमें उद्योगों और पेट्रोल इंजनों से अवमुक्त होने वाले सल्फर वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड घुली हुई अवस्था में मिश्रित होते हैं यह त्वचा, मिट्टी, खड़ी फसलों और इमारतों के लिए अत्यधिक हानिकारक हो सकता है कुछ तरीके हैं जिनके द्वारा हम उप्यूक्त इंधन का चयन करके पर्यावरण पर पढ़ने वाले नकारात्मक प्रभावों में कमी ला सकते हैं इसका सर्वश्रेष्ट उदारण ऐसे कार, बस और आटो रिक्षा हैं जो प्रिट्रोल के बजाए कंप्रेस्ट नैचुरल गैस यानी CNG से चलते हैं CNG एक साफ और सस्ता इंधन है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं ज्वाला के तीन भाग होते हैं, काला जोन, चमकदार जोन और बिना चमकवाला जोन इंधन के अपूर्ण देहन के कारण, जहरीली कार्बन मोनोकसाइड गैस उत्पन होती है वायू में कार्बन डायोकसाइड की सांद्रता बढ़ने के फलस्वरू पृत्वी के तापमान में व्रिद्धी होती है अमल वर्षा में सलफर और नाइट्रोजन के ऑकसाइड घुली हुई अवस्था में मिश्रित होते हैं अमल वर्षा में वर्षा में वर्षा में मुझी होती है